अभी कुछ दिनों से मैं Ramayana पर सीरीज बना रहा था, तो किसी ने मुझे सजेस्ट किया कि adipurush का टीजर आया हुआ है, आप उस पर रिएक्ट करिए करके। सुना तो हूँ बहुत लोग ट्रोल कर रहे हैं करके, देखते हैं हम लोग भी ट्रोल करते हैं कि <laughs> अप्रिसिएट करते हैं। इसका अगर थंबनेल भी देखें तो मुझे थंबनेल ही कचरा लग गया। ये जो बो है उसके ऊपर ये जो चमत्कारिक चीज लगा हुआ है, ये मुझे समझ नहीं आया किस लिए लगाया करके। वो बस अब जान रहे हैं ना कि हमें मॉडर्न दिखाना है, तो मॉडर्न दिखाने के चक्कर में कुछ भी थोड़ा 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 करके उसमें कहीं से भी एक आध करेक्शन कर दो या तो एक्स्ट्रा चीज़ जोड़ दो, वो वाला है। उसके बाद ये जो तुनीर पीछे रखा जा रहा है इनके अनुसार से, ये गलत है, बहुत बड़ा मिसकंसेप्शन है। इसको मैं अपने दूसरे वीडियो में बताऊंगा कि तुनीर पीछे नहीं रखा जाता है, तीर रखने वाला जो है वो। यहाँ पर जो चिड़िया लोग उड़ भी रहे हैं उसको भी इतना नकली दिखाया है कि क्या पूछिए भैया, vfx की पूरा टूटा है। ठीक है, जनेऊ में अगर ये कैमरा मूवमेंट हो रहा है, पानी के अंदर है, तो जनेऊ को थोड़ा लहराते हुए दिखाया है, ये अच्छी बात है।
न्याय के हाथों होकर रहेगा अन्याय का सर्वनाश।
ओहो ओहो ओहो, इसका बाबू, ये जो विचक्राफ्ट चल रहा था ना इन लोग का, बस उन्हीं का कॉपी करके यहाँ पर डाल दिए हैं, वो भी पूरा इमेजिनरी वाला। ये क्या चमत्कार है भाई, कौन से प्रकार का जीव है? आहा, न्यू स्पीसीज डिस्कवर्ड। ठीक चल भी रहा है स्लो मोशन, बहुत ज़्यादा ही गंदा तरीके से इसको भी किए हैं, फोकट फोकट का स्लो मोशन। उसके बाद ये आ गरीब आदमी दिख गया, गरीब आदमी दिख गया, नीली आंखों वाला रावण। अरे दादा, ये बाप रे, ये क्या चमत्कार है साला। आहा हा हा हा, ये कौन से प्रकार का बैट है, और ऊपर से अनरियलिस्टिक दांत है यहाँ पर। <laughs> रावण का आंख नीला है तो जो चमगादड़ है उसका भी आंख अचानक से नीला कर दिए हैं। एक यहाँ पर चोट का निशान शायद इसको दिखाना चाहें तो वो बढ़िया दिखाए हैं, लेकिन Ramayana में अगर आप देखेंगे तो रावण जो है वो पुष्पक विमान में उड़ता था। ये साले बेटे कहाँ से क्या क्या लाए आते हैं। ये, ये अनपढ़ लोग को मैं आपको एक वीडियो में बताया भी था कि इन लोगों को रिसर्च से कोई लेना देना नहीं है। Ramayana जो है, महाभारत जो है वो इतना फेमस है कि आप उसके ऊपर कुछ भी बना दो, कितना भी घटिया क्यों ना बना दो, जनता उसको थोड़ा बहुत करके देख ही लेगी। और इसका भी ये जो टीजर भी आया है उसको भी ठीक ठाक व्यूज मिले हैं जहां तक मैंने देखा है। आहा, आहा, अरे इसका बाबू, ये क्या चमत्कार है, ये क्या चमत्कार है भैया इसके बालों में।
कलयुग के बार बार कोई लोग त्रेता युग में ले गए हैं और उसके बाद बोले हैं कि चलो भैया ये रावण है, अब इसका थोड़ा ग्रूमिंग वूमिंग कर दो, यहाँ पर थोड़ा डिजाइन विजाइन मार दो बालों में तो थोड़ा अच्छा दिखे करके। ये अनपढ़ लोग यही बनाए हैं कि रामायण अगर आज होती तो किस प्रकार रहता करके, और बाकी जो मैथोलॉजिकल पावर्स और कुछ कुछ जो पूरा अगर कांस्टेंट रहता और आज के समय में अगर रावण होता तो कैसे रहता है, ये इन गधों का काम है। भैया अगर आप किसी चीज़ को बना रहे हो which is directly based on history, तो यार कुछ फैक्चुअल बातें भी तो दिखाओ, कुछ फैक्ट नहीं दिखा रहे हैं यहाँ पर। क्या चमत्कार किया है यही जाने। और ऊपर से ये साला इसका सिमेट्रिक वाला भी बिगड़ा हुआ है, इसका अचानक से ये जो सिर है वो अगर देखा जाए तो पता नहीं तिरछा कैसे हो गया। और ये साल इतना डार्क डार्क क्यों दिखाए हैं लोग
आ रहा हूं मैं, आ रहा हूं न्याय के दो पैरों से अन्याय के दस सर कुचलने।
यार। ब्लिंक क्यों नहीं मार रहा है? अभी तक जितने बार भी मैं देखा हूँ ढंग से ब्लिंक मारते नहीं देख पाया हूँ। ये चल रहे हैं पता नहीं बड़ा कांस्टेंट टाइप से, फेस भी एकदम कांस्टेंट टाइप से है। ऊपर से श्री हनुमान जी को पता नहीं क्या चमत्कारिक टाइप से मुंह फूला है टाइप से जानवर जैसे दिखा रहे हैं अनपढ़ लोग। क्या स्पीसीज बना दिए हैं। ठीक है, गदा पकड़े दिखा रहे हैं और अजीब सा कुछ पट्टा जैसे लगाया है उन्होंने। ठीक, और ये जो चल रहा है वो जो गेम में कैरेक्टर्स चलते हैं ना, जो पुराने टाइप से गेम आते हैं उसमें, जिसमें उनका फेशियल एक्सप्रेशन एकदम कांस्टेंट रहता है, बस ऐसा टाइप से इसको चला रहे हैं। इधर से बंदरों को दौड़ा रहे हैं जो कि एक्चुअल में वानर थे, और इधर से वो बैटल ऑफ फाइव आर्मीज उसी का चोरी करके इसको बना दिए हैं। ये कौन कूद रहा है? अरे इसका बाबू, हो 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 हो, इसको ये लोग ये किस तरफ रखे हैं? शक्ल से ऐसा टाइप से दिखाए हैं कि साला पूरा गुंडे तरफ है करके, और दिखाना ये लोग क्या चाह रहे हैं यही चमत्कारिक पुरुष लोग जाने। और ऊपर से ये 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 क्या अजीब सा पहना है जो पूरा। और अभी तक मैंने जितना भी देखा है साला एक भी सीन जो है वो नेचुरल टाइप से नहीं लगा है मुझे। सब का सब चीज़ ऐसा लग रहा है जैसे पीछे में कुछ लगा दिया गया है पर्दा ग्रीन स्क्रीन टाइप से, और उसी में साला फिर कुछ डार्क टाइप से एनिमेशन को चला रहे हैं और इधर इन दोनों को फिर मर्ज कर दिया गया है करके।
रहा हूं अधर्म का विध्वंस करने।
इसको देख के अभी तक मुझे श्री राम वाली फीलिंग कोई भी कोई भी वाइब नहीं आई। ये देवी सीता को दिखाना चाह रहे हैं इस छोटे से सीन में। चलो ठीक है, छोटे सीन छोटा था, लेकिन फिर भी कुछ तो ऐसा दिखाते कि उनका कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स दिख जाए, कुछ भी करके। इन सालों को सिर्फ एक चीज आता है, कैसे भी करके ब्यूटी रिप्रेजेंट करें करके, कैसे भी करके थोड़ा सुंदरता को हम लोग दिखा दे ताकि उसके जरिए जो चार कंडम लोग होते हैं वो लोग भी थिएटर में खींचे चले आए। ये क्या दिखाना चाह रहे हैं? खुश हैं, चलो ठीक है खुश वाला। उसके बाद फिर कुछ नहीं, खुश हैं, आ जाओ भैया पकड़ रहा हूँ हाथ को, कूदो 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 कूदो, अरे बहुत तेज झूला था, अरे अरे दादा अरे कैसे पकड़ लिया, चमत्कार।
ठीक, यहाँ पर समुद्र देव का वही काल्पनिक वाला चित्र दिखाया गया है। इंडियाज टाइमलेस एपिक, अरे दत्ता रे, उस समय भी भारत का नाम इंडिया ही था और ऊपर से टाइमलेस, टाइमलेस एपिक तो है बिल्कुल सही है, लेकिन सालो तुम्हारी फिल्म टाइमलेस नहीं रह पाएगी, कुछ ही दिन में पिटवाओ के निपटोगे तुम लोग। अरे दत्ता, अरे दत्ता, ये कौन सा प्रकार का चमत्कारिक जीव है भैया। श्री हनुमान जी को दिखाएं, पूंछ निकला दिखाएं। रामानंद सागर ने भी यही गलती की थी, तुलसीदास ने भी यही गलती की है। रामचरितमानस में उन्होंने श्री हनुमान जी को बंदर कह दिया है। ये गधे भी साले बिना रिसर्च करे उनको बंदर ही दिखा रहे हैं। वाल्मीकि रामायण में कहीं पर बंदर नहीं कहा गया है। हाँ, और ऊपर से ये, ये क्या चमत्कार है, यहाँ पर का मूछ पूरा गायब हो गया, पूरे इस्लामीकरण करने पे तुले हैं ये लोग तो। क्या गरीब रावण दिखाए रे बाबा। और ये साला लंका तो सोने की थी, सोने का क्या रंग रहता है, इनके में साला सोने का रंग काला काला है। ये साले गधे लोग, इनका दिमाग यही चलता है, कोई बुरा है तो उनको काला दिखाओ, कोई अच्छा है तो उनको गोरा दिखाओ। अनपढ़ लोग, और क्या निकल रहे हैं सब साल, सब जगह बस रावण जो है उसका और कोई औकात नहीं है, बस चमगादड़ को लेके घूमते रह रहे हैं इनके अनुसार से। आ, देखो भैया यहाँ पर उड़ते हुए जा रहे हैं, मूछ पूरा गायब है और इतने में बाल है। ये कौन सा प्रकार का हवा में धर के झुला दिया रे भैया। साला बेटा इतना भूखा नंगा रावण नहीं देखा है मैंने। ठीक से उसका आप कपड़ा भी देखोगे, मतलब जो कॉस्ट्यूम है उसको भी देखोगे तो कहीं पर कोई चीज़ नहीं झलक रहा है कि ये अमीर वाला रावण है करके। ऐसा लग रहा है साला कहीं पर से उठा के, अरे भैया तुम्हारे पास कुछ है क्या पहनने के लिए करके, एक थोड़ा अमीर टाइप से दिखाने के लिए बनाओ, लेकिन गरीब रहेगा वो, मटेरियल गरीब रहेगा लेकिन अमीर दिखाओ करके, यही चीज़ पहना हुआ है। ये चीज़ पहनने का मतलब क्या है इसको? और ऊपर से साला बेटा एक मुकुट नहीं पहना हुआ है, साला चार चार पाँच पाँच सौ करोड़ रुपए खर्चा किए हैं, एक तो मुकुट नहीं ले सक रहे हैं। अरे साले गरीबों, फिर से कांस्टेंट फेस। ये साले मूवी बना रहे हैं कि गेम बना रहे हैं? ओहो हो हो हो, कूद कूद कूद। ये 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 साले ग्रिजली बेयर कहाँ से ले आए हैं ये लोग? ये लोग श्री जामवंत जी को दिखाना चाह रहे हैं भालू हैं करके। ये अनपढ़ लोग साले, कभी रामायण को थोड़ा पत्ते पलट के देख लेते तो कुछ दिमाग आ जाता, लेकिन इनको तो भैया हम तो ज़्यादा ही होशियार हैं। ये साले श्री वाल्मीकि जी से अपने आप को होशियार मानते हैं। देखिए मॉरल ऑफ द टीजर यही है, पैसे हमारे पास 400-500 करोड़ हैं, उसको किस प्रकार से, किस प्रकार से फेंका जाए, और कोई मतलब नहीं है। क्वालिटी नहीं चाहिए अपन को, अपन को Based on the true events नहीं चाहिए, अपने आप को कोई भी चीज़ को फैक्ट नहीं दिखाना है, बस क्या करना है, इतने बजट की मूवी है और किसके ऊपर बेस्ड है, रामायण पर बना रहे हैं हम, बस खत्म कहानी। साले गधों ने ना एक क्वालिटी दी है यहाँ पर, ना इन्होंने कहीं पर कुछ रिसर्च किया। इनका फिल्म देख के कहीं पर कुछ नहीं लग रहा है कि इन्होंने कुछ पढ़ लिख के काम किया है करके। आप देखते हैं फिर ये लोग फिर रोने लग जाते हैं, हम लोग को ऑस्कर नहीं मिलता, ऑस्कर नहीं मिलेगा। घंटा तुम्हें ऑस्कर मिलेगा साले, तुम जब मूवी ही कचरी बना रहे हो तो कैसे कर... भैया ये ऐसा मूवी है कि इसको अगर हॉलीवुड वाले लोग बनाएंगे तो मैं, अगर ठीक ठाक वाले लेवल के डायरेक्टर लोग बना दिए तो मैं एकदम गारंटी के साथ कह सकता हूं कि 10 से 12 ऑस्कर सिक्योर करेंगे ही करेंगे वो लोग। अब आप बोलोगे उनके पास बजट करके, बजट इनके पास भी है, बस इनके पास बुद्धि नहीं है सालों के पास। वो लोग किसी चीज़ को बनाते हैं जब वो ट्रू इवेंट्स पे बेस्ड रहता है तो वो लोग ये काम करते हैं कि एक टीम तैयार करते हैं, वो टीम जाती है और उस इवेंट के ऊपर पूरा रिसर्च करती है। इनका क्या है, हम तो रिसर्च नहीं करेंगे, हम एक टीम बनाएंगे, बिल्कुल बनाएंगे, और वो क्या करेगी, वो कुछ कुछ कैरेक्टर्स को पकड़ेगी और अपने हिसाब से इम्प्रोवाइज कर करके कर करके कुछ नया कैरेक्टर रच देगी, कहानी भी पूरा नया हो जाएगा, पूरा स्क्रिप्ट बदल देंगे। इन अनपढ़ों की यही समस्या है। अगर चाहते तो अच्छा कर सकते थे, लेकिन यही कचरा परोसना हमारा अधिकार है। रामायण के ऊपर बहुत सारी भ्रांति फैली हुई है, बहुत सारी। यहाँ पर जैसे कि आपने देखा होगा श्री हनुमान जी को बंदर दिखाया, जो मैं आपको बीच में भी बताया, असल में बंदर नहीं थे वो। और ऊपर से पीछे अगर देखेंगे जितने लोग भी, तो आधे अजीब टाइप से गोरिल्ला है, आधे अजीब टाइप से बंदर है, आधे अजीब टाइप से कुछ कुछ अलग ही स्पीसीज दिखा दिया गया है। रामायण में बहुत सारी डाउट्स हैं लोगों को, थोड़ा बहुत नहीं, बहुत सारा। तो उसके लिए मैंने प्लेलिस्ट बनाई हुई है, आप वहां पर जाके देख सकते हैं, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में आपको दे दूंगा। यहाँ मैं अपने मन से कुछ भी नहीं बोलता हूँ, जो भी बोलता हूँ लॉजिक के साथ बोलता हूँ, और लॉजिक के भी ऊपर मैं रेफरेंस दे के बोलता हूँ, क्योंकि बिना रेफरेंस के अगर हम बात करें तो काम नहीं चलेगा। अगर मैं रामायण के बारे में बोल रहा हूँ, सुनी सुनाई बातें अगर बोल दूँ तो वो काम नहीं चलेगा। अगर मैं रामायण के बारे में बोल रहा हूँ तो सीधा सीधा मैं रामायण से रेफरेंस दूंगा। और अगर आपको जानना है कि सनातन धर्म महान क्यों है करके, सनातन धर्म के बारे में आप जानना चाहते हैं, कई डाउट्स होते हैं उसको आप क्लियर करना चाहते हैं, तो आप वैदिक राज को सब्सक्राइब कर सकते हैं।